जिंदगी चलते चलते एक नए मोड़ पर कब लेकर आती है पता भी नहीं चलता। कुछ ऐसा ही राजनीति से ऑथर बनने तक का सफर तय किया है दिल्ली बीजेपी के पूर्व अध्यक्ष और एन डी एम सी के वाइस चेयरमैन सतीश उपाध्याय ने, जिनकी आज एक वीडियो लॉन्च हुई है। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं सतीश उपाध्याय जी। सर, राजनीति से जिंदगी चलते चलते तक के सफर के बारे में सबसे पहले मैं जानना चाहूंगी कि किस तरीके से ये सफर आगे बढ़ा।
आ, मैं सच कहूँ तो ना तो मैं कवि हूँ और ना ही साहित्यकार, बट ज़िंदगी के जो अनुभव थे, अनुभूतियाँ थीं और भावनाएं थीं, जब शब्दों के रूप में निकलकर आने लगी और उसको मैं लिखने लगा तो वो अनायास ही लगा कि कविता बन गई। मैं कभी लिखता भी नहीं था, लेकिन कोरोना से पहले की बात है कि अचानक ही मुझे याद है जब कोरोना 2020 में शुरू हो रहा था तो 9 जनवरी से लेके और 17 फरवरी तक आ, मैंने 32 कविताएं लिखी थी और एक ही दिन में तीन-तीन कविताएं भी लिखी। यानी मैं आ, पार्टी के सामाजिक कार्यक्रमों के लिए जा रहा हूं तो रास्ते में मैं व्हाट्सएप पर कविताएं लिखता रहता था। रात के किसी शादी के फंक्शन में गया हूं तो आधी रास्ते में लिखी और रात को आकर के पूरी की। अनायास ही हुआ और एक दो मित्रों को दिखाया तो उन्होंने कहा कि तो आप कविता लिख रहे हो, तो वो पुस्तक के रूप में निकल करके आ गई। फिर इसका शीर्षक भी कई बार बदला और मुझे याद है कि एक दिन मैं घर पे बहुत फ़ोन पर, क्योंकि फ़ोन पे ही लिखता रहता था, तो मेरी बड़ी बेटी ने मुझे पकड़ लिया, ये क्या आप हर समय फ़ोन पर लगे रहते हो? तो मैंने उसको फिर दिखाया कि मैं ये कर रहा हूँ, तो उसने कहा ये आपने लिखी है? मैंने कहा हाँ, लिखी तो मैंने ही है। तो ऐसे वो बाद में उसने इसको कॉन्सेप्चुलाइज किया, एक टीम की तरह मेरे साथ काम किया, इसकी डिज़ाइनिंग की और अशोक चक्रधर जी ने इसका प्रस्तावना लिखी। और ये सारे ज़िंदगी के अनुभव हैं। इसमें जो विषय हैं वो हमारे जीवन में कभी भ्रम आता है, कभी दोहरापन आता है, कभी पाखंड आता है, कभी गलतफहमियां आती हैं, कभी समय आता है और कभी बातें भी हैं। यानी बातों पर भी मैंने कविता लिखी है कि अगर ज़िंदगी में बात ही ना हो, संवाद ही ना हो, तो उसका अर्थ क्या निकल सकता है। एक कविता मैंने चाय पर भी लिखी है कि चाय हमारे जीवन में कितनी महत्वपूर्ण है और कितनी डिप्लोमेट है और कितनी बड़ी-बड़ी चीज़ें चाय पर ठीक हो जाती हैं। तो बाद में टी सीरीज़ ने इसको, मेरे एक मित्र मुझसे मिलने आए थे तो उन्होंने कहा कि कविता पढ़कर सुनाओ। हमने कविता पढ़कर सुनाई तो बोला आपकी आवाज़ में ही इनको रिकॉर्ड करना है।
तो उन्होंने मेरे पूरे पचास एक वीडियो, पचास इक्यावन जो कविताएँ हैं उसके ऑडियो रिकॉर्ड किए और उसके बाद टी सीरीज़ के स्टूडियो में ही उन्होंने पाँच वीडियो भी, भी प्रारंभ में शुरू किए हैं। तो टी सीरीज ही इसको रिलीज़ कर रहा है और आज उन्होंने मेरी एक कविता है गलतफहमियाँ, और गलतफहमियाँ हम सबके जीवन में बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखती हैं। वो ठीक हो जाएं तो ज़िंदगी आनंदमय होती है और गलतफहमियाँ अगर बढ़ जाएं तो ज़िंदगी बहुत दुख कर भी हो जाती है। तो उसी कविता को आज टी सीरीज़ ने ऑडियो और वीडियो के रूप में रिलीज़ किया है।
बिल्कुल सर, बत्तीस आपने कहा कि बत्तीस कविताएं आपने जो संकलित की और ज़िंदगी चलते चलते के रूप में ये किताब तो सामने आ गई, वीडियो भी आपका सामने आया, लॉन्च हो गया है। तो हम आपकी ही आवाज़ में सुनना भी चाहेंगे कि किस तरीके से क्या गलतफहमियां जिस पर आपने ये पूरी जो कविता है वो लिखी। आपने बताया कि बहुत सारे अलग-अलग विषयों पर आपने लिखा है।
आ, आ, सही मायने में इसमें जो विषय आए हैं आ, वो मेरे विषयों में अगर आप देखेंगे तो कुछ इस तरह के विषय हैं जिनको जैसे ज़िंदगी में दोहरापन है, भ्रम है, शून्य है, मंजिल की तलाश है, उथल पुथल है, एहसास है, नफ़रतें हैं, आदि आदि। पुस्तक अभी का विमोचन नहीं हुआ है, लेकिन ये इसका ऑडियो और वीडियो वर्जन आया है। तो जो गलतफहमियां हैं इसके बारे में मैं आपको निश्चित रूप से कुछ लाइनें ज़रूर सुना देता हूं। ये गलतफहमियां ही हैं जो गम की आहट देती हैं, जो जलते चिराग को बुझा देती हैं, जिंदगी में अंधेरा फैला देती हैं। ये बस जाएं दिलों में तो रिश्तों को दूर कर देती हैं। और चूंकि ये मैंने सर्दी में लिखी थी तो उसमें एक रेफरेंस है, मौसम सर्द हो चला है इसे गरमाते हैं, आओ गलतफहमियों की अलाव और होली जलाते हैं। गलतफहमियां दूर हो जाएं तो जिंदगी में बाहर आ जाए, गलतफहमियां हो दूर तो हर तरफ खुशी का खुमार छा जाए, दूर हो जाएं गलतफहमियां तो जिंदगी जिंदगी से मिल जाए। तो चलो दूर करते हैं हर दिल से गलतफहमियों की दरार, मौसम सर्द है इसे गरमाते हैं, आओ गलतफहमियों की आग जलाते हैं। गलतफहमियां एक खौफनाक मंजर है, ये जिंदगी के लिए एक खंजर है। सोचो, समझो और पहचानो इनको, कभी ना आने दो इन्हें पास, ना करो अपने दिल को उदास। आओ जिंदगी में बासंती बहार लाएं, उगती कोपलों में नए जीवन का संचार लाएं, हर दिल में प्यार की शमा जलाएं, ठंड बहुत है चलो गलतफहमियों की आग जलाएं।
तो सर, ये जो गलतफहमियों पर कविता आप तो आपने सुनाई, ज़िंदगी चलते चलते में आपने बहुत सारे अनुभव भी संकलित किए, तो जो हमारे वीवर्स हैं, जो हमारे लोग हैं, रीडर्स हैं, उनको ये कब तक मिलेंगी पढ़ने के लिए, मार्केट में कब लॉन्च करेंगे इसे?
अभी इसका विमोचन होना बाकी है और जल्दी ही इसका विमोचन होगा, लेकिन ऑडियो और वीडियो के रूप में टी सीरीज को मैं बधाई देना चाहता हूं कि वो लोग इसको रिलीज कर रहे हैं।
आ, लेकिन वैसे पुस्तक अमेज़ॉन पर उपलब्ध है और जल्दी इसका विमोचन करेंगे तो लोगों को जल्दी शीघ्र मिलेगी भी ये।
बिल्कुल सर, तो जल्दी ही लोगों के हाथ में होगी और लोग पढ़ेंगे भी इसको। लेकिन एक सवाल यहाँ पर यह भी बनता है कि इंस्पिरेशन कैसे हुई आपको, क्योंकि आपने कहा कि कोविड के टाइम में आपने लिखी, तो कोविड के टाइम में आ, समय का सदुपयोग जिस तरीके से लोग अलग-अलग तरीके से कर रहे थे, ऐसे में राजनीतिक अपने दौर से ऑथर तक का दौर तो सतीश जी ने तय किया है और ये किताब भी यहाँ पर बनकर लिखकर तैयार होगी, है, जल्द लॉन्च होगी। तो हम पूछ रहे थे कि सर इंस्पिरेशन किस तरीके से मिली?
आ, मुझे लगता है कि आ, मुझे इसकी जो प्रेरणा है आ, वो मेरे स्वर्गीय पिताजी से मिली, क्योंकि आ, मेरे पिताजी बहुत ही आ, लिखने पढ़ने वाले थे, वो बहुत अध्ययन करते थे, ग्रंथों का अध्ययन करते थे और लगभग नब्बे साल से ऊपर तक उन्होंने अपनी डायरी भी लिखी। शायद मुझे लगता है कि उनके ही कुछ अंश आ, लिखने के और ये जो प्रेरणा के उन्हीं से मेरे पास आए, क्योंकि मुझे याद है कि अब तो मैंने बंद कर दिया, पिताजी से ही मैंने अपनी डायरी भी लिखना सीखा था और वो डायरी मैंने तीस साल तक लिखी, अब तो बंद कर दी। तो मैं मानता हूँ कि माताजी पिताजी की प्रेरणा से ही ये गुण मेरे अंदर थोड़े आए होंगे।
यानी कि कह सकते हैं कि बचपन से ही शौक था, कभी डायरी के रूप में और अब काव्य संकलन के रूप में।
हाँ बिल्कुल, ये बात तो सही है कि आ, मुझे शौक था और डायरी में रोज़ ही लिखता था, आ, लेकिन बाद में पिछले दस साल से तो बंद हो गई। लेकिन आ, वो कहीं ना कहीं आ, वो जो अंश हैं, वो जो एक बीज है, आ, वो कहीं था जो लिख कर के आया। और मज़े की बात है कि ये सारी कविताएं मैंने व्हाट्सएप पर ही लिखी, पेन कागज़ से नहीं लिखी। ट्रैफिक में था तो लिख दी, कार्यक्रम में जा रहे हैं तो लिख दी, और बाद में मेरे मित्रों ने इसमें सहयोग किया जिनको मैंने दिखाया। तो बस ये तो भावनाएं हैं, भाव है, अनुभूतियां हैं जो शब्दों के रूप में आई हैं और कविता बनी है। मैं ईमानदारी से ना कवि हूँ ना साहित्यकार हूँ।
बिल्कुल सर, आपने कहा कि भावनाएं हैं, भाव हैं, और आपने कहा कि व्हाट्सएप पर आपने ये लिखी, तो प्रधानमंत्री तो हमेशा ये कहते रहते कि डिजिटल इंडिया, यानी कि डिजिटल इंडिया का इस्तेमाल अब लोग बखूबी करने लगे हैं।
हाँ, ये बिल्कुल सही है कि मैंने पूरी की पूरी कविताएं, ये मैं कह सकता हूँ कि पूरी किताब मैंने ये फ़ोन पर ही लिखी है। और बाद में मेरे ऑफिस में जो लोग थे उनको मैं भेजता था, वो उसका प्रिंट आउट लेते थे, फिर उसको हम एडिट कर लेते थे। एडिट करने के बाद ये काफ़ी समय लगा इसमें। ये शायद कवि ये किताब पहले भी आ जाती, लेकिन चूंकि कोरोना आ गया था, दो साल ऐसे ही निकल गए, पता नहीं चला। और एक कविता मैंने कोरोना के समय में भी लिखी थी, जिंदगी कमरों में सिमट कर रह गई, वो इस पुस्तक में नहीं है, लेकिन तब भी मैंने लिखा था। लेकिन कोशिश करेंगे कि आगे और लिखें।
बस आखिरी सवाल है सर कि आपने कहा कि कोशिश करेंगे कि आगे और भी लिखें, क्योंकि राजनीतिक जिम्मेदारियां हैं, बहुत सारी जिम्मेदारियां, उनके साथ साथ समय कैसे निकल पाता है इस सबको लिखने के लिए?
और मुझे लगता है कि जो भी व्यक्ति संवेदनशील है। संवेदनशील अगर होगा तो भाव आपके मन में निश्चित रूप से आएंगे और आप जब गहराई से चीज़ों को सोचेंगे तो निश्चित रूप से थोड़ा भी अगर आपके अंदर बीज है तो वो भाव निकल करके आएंगे और उनको आप शब्दों और पुस्तक के रूप में लिख ही सकते हैं।
तो आपने देखा, ये थे हमारे साथ बात करने के लिए सतीश उपाध्याय जी, जिनका कहना है कि जिंदगी चलते चलते की प्रेरणा जो है वो उन्हें अपने अनुभवों और भावों से तो मिली ही, साथ ही साथ सार्थक रूप से उसमें जो प्रेरणा का सबसे अहम रोल है वो उनके माताजी और पिताजी का रहा है और आगे भी वो इसी तरीके से लिखने की पूरी कोशिश करेंगे और जल्द ही जिंदगी चलते चलते सबके हाथों में होगी। कैमरा पर्सन मनमोहन के साथ रचना, News18।